अगर मैं सिधा ही लूँ तो यह कट नोट्स में आयेगा पर रा की रिक्वेर्मेंट ऐसे नहीं है, रा की जो प्लेसमेंट अब नोट है अगर मैं सिधा ही लूँ तो यूँ तो यूँ तो यूँ तो यूँ तो यानि यह जो टेक्निकल रिक्वेर्मेंट है एक रा की बड़त की शास्त्र के हिसाब से वो आना चाहिए और वो यह है चाहिए उसको अलाब के अंग में आप ले लीजिए जैसे मैं जोड में आता हूँ तो देखे कैसे आएगा कर दो यूँ तो यूँ तो यूँ तो यूँ हर नोट का अलग-अलग-अलग-अलग शेड आना चाहिए उसकी प्लेस्मेंट कितनी है वो अगर दूसरे नोट के साथ आता है यह सारा गुरुशिश परंपरा में ही बता जाता है किताबों में रेफरेंस तो आ ही जाता है लेकिन लगेगा कैसे तो वो तो सेना बसीना ही ह होता है किसाब जब अप उसे पंचम पे आ जाओगे तो यह इस इस डंका लगना चाहिए अगर आप सिर्फ टुक्टुकी करते रहें तुन-टून करते रहें जैसे जल तरंग में आ गया वर थोड़े से बच गया आप जो कुछ बच गया तो उसे मन को तो ठीक लगेगा हाँ पे थोड़ी देर के लिए तो ठीक है लेकिन जो राग की ग्रैविटी है जो उसका ग्रैंजोर है जो हम कहते हैं हम राग भजाते नहीं है बलकि राग का श्रंगार करते हैं उसका पुझा करते हैं तो श्रंगार कैसा फेर श्रंगार है कहाँ प करते रहो पूरा दो गंटा तो ठीक है जो सुनने वाले हैं उनको शायद या तो ख़बर नहीं है या पर आपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं सुन-सुनके क्यों कि शास्त्री संगी छूट नहीं देता जी आपको वो नहीं मानता वो यह कहता है कि जो कर रहे हो मेरे नंग से चल